किसान भाइयों, सोयाबीन की फसल में NPK 19 19 19 का स्प्रे करने से क्या फ़ायदा मिलता है, इसका स्प्रे कब करना चाहिए, कितनी मात्रा लेनी चाहिए, क्या इसके साथ हम अन्य किसी चीज़ को मिलाकर दे सकते हैं, सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेंगे। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को अन्य किसानों तक शेयर भी जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। NPK 19 19 19 जिसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की मात्रा पाई जाती है। ये पानी में घुलनशील खाद है। स्प्रे के माध्यम से इसका प्रयोग किया जाता है। ये काफ़ी सस्ते खाद होते हैं। कम लागत में इनके माध्यम से किसान भाई खेती में अपने उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। सोयाबीन की फसल के बारे में बात करें तो सोयाबीन की फसल में NPK 19 19 19 खाद का काफ़ी ज़रूरी स्थान है, क्योंकि सोयाबीन की फसल में बुआई के बाद हम अधिकतर खादों का प्रयोग नहीं करते हैं, केवल यूरिया का प्रयोग किया जाता है। उसमें से भी 50 से 60 प्रतिशत किसान भाई यूरिया भी नहीं दे पाते हैं। ऐसे में फसल को थोड़ी बहुत पोषक तत्वों की कमी नज़र आती है। अगर उन पोषक तत्वों की पूर्ति हम कर देंगे तो फ़ायदा हमें ज़रूर मिलता है। बात करें NPK 19 19 19 की तो इसमें तीनों खाद नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास उपलब्ध होते हैं। एक समान मात्रा में पौधे को मिलते हैं। अगर हम इसका स्प्रे करते हैं तो और भी पत्तियों के माध्यम से ये पौधे की जड़ों तक पहुंच जाते हैं, पूरे पौधे में फैल जाते हैं, जिससे सोयाबीन की ग्रोथ में बढ़ोतरी होती है, जड़ों का फैलाव तेज़ी से होता है, जल धारण क्षमता बढ़ती है, पौधे में जो पीलापन आता है वो पीलापन भी कुछ हद तक दूर हो जाता है। सोयाबीन की फसल में NPK 19 19 19 का स्प्रे बुवाई से 25-30 दिन के आसपास करना चाहिए। फूल आने से पहले ही आप सोयाबीन में NPK खाद का स्प्रे कर सकते हैं। जब आप पहला स्प्रे कर रहे हैं तो अगर आप टॉनिक नहीं मिला रहे हैं, कीटनाशक या फंगीसाइड दे रहे हैं तो उसके साथ भी आप NPK को मिलाकर दे सकते हैं। अगर आप कोई भी अन्य स्प्रे कर रहे हैं तो आप NPK पहले स्प्रे में दे सकते हैं। पहले स्प्रे में NPK देने से शुरुआत में ही फसल पर इसका असर नज़र आता है और हमें शुरुआत से ही इसका रिजल्ट दिखने लग जाता है। अगर इसकी मात्रा के बारे में बात करें तो एक एकड़ में एक के जी NPK 19 19 19 का स्प्रे आपको करना चाहिए और पानी की मात्रा थोड़ी ज़्यादा लेनी चाहिए। ये पानी में घुलनशील खाद है, इसका प्रयोग करने से फसल में कई सारे फ़ायदे मिलते हैं। इसके एक के जी की प्राइस भी कम से कम एक सौ पचास रुपये के आसपास होती है, जिससे नॉर्मल सभी तरह के किसान भाई इस खाद का प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग करने से सोयाबीन में ग्रोथ संबंधी समस्याएं नहीं आएगी, पैदावार बढ़ेगी, फल फूल तेज़ी से आएंगे और उत्पादन ज़्यादा निकलेगा। किसान भाइयों, आप भी सोयाबीन की फसल में NPK 19 19 19 का प्रयोग कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और अन्य किसानों तक शेयर करें। धन्यवाद।